दोस्तों, अगर आपने bpsc tre 3.0 का एग्ज़ाम दिया है, जैसा कि जो आपका एग्ज़ाम था वो 19 से 22 जुलाई के बीच चला, तो आप जिस वर्ग से भी होंगे, चाहे पीआरटी से होंगे, सिक्स टू एट से, नाइन टू टेंथ से, इलेवन टू ट्वेल्थ से, यहाँ पर आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट अपडेट है। तो आप सब वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। नए हो दोस्तों चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि इसी तरह की ऑथेंटिक अपडेट आप तक टाइम पर पहुँचती रहे। सबसे पहले दोस्तों, जैसा कि आपका जो आंसर की है सभी वर्ग का, चाहे वो पीआरटी हो, सिक्स टू एट हो, नाइन टू टेंथ हो, इलेवन टू ट्वेल्थ हो, सभी का जारी हो चुका है। बट अगर हम देखें तो जो उसकी लास्ट डेट थी, यानी क्वेश्चन चैलेंज की, आंसर की चैलेंज की जो लास्ट डेट थी पीआरटी की, वो फिफ्थ सितंबर को थी, यानी पाँच सितंबर। और वहीं सिक्स टू एट का देखें तो आठ सितंबर को लास्ट डेट थी। बट जो इलेवन ट्वेल्थ और नाइन टू नाइन टेंथ का जो आंसर किया है उसकी जो आपत्ति की जो डेट दी गई है दोस्तों वो चौदह सितंबर दी गई है। तो अभी वो तो डेट आपकी है ही, तो आप लोग को चैलेंज करना है तो कर लीजिएगा। बट यहाँ पे जो नोटिस आई है दोस्तों, आप लोग यहाँ स्क्रीन पर भी देख सकते हैं आपकी फाइनल आंसर की को लेकर के। आज जो है आपका वन टू फिफ्थ का फाइनल आंसर की जारी होगा, यहाँ पे देख भी सकते हैं ये जो नोटिस है। साथ ही रोस्टर क्लियरेंस को लेकर के अपडेट है साथियों, और प्रमाण पत्रों की जांच शुरू हो चुकी है। आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए क्या क्या ज़रूरी दस्तावेज चाहिए वो आपको जानना बेहद ज़रूरी है। यहाँ पे देख सकते हैं जो नोटिस जारी हुई है, यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, टी आर ई थ्री परीक्षा के रिजल्ट से जुड़ी बड़ी खबर। कल वन टू फिफ्थ यानी आज की डेट में, ये कल आ, रात के टाइम ये आया है आपका, तो वन टू फिफ्थ की आंसर की कल शाम तक होगी जारी, यानी आज की डेट पर होगी। और सोलह सितंबर तक सिक्स टू एट का फाइनल आंसर की होगा। सोलह को जो है ये सिक्स टू एट का बताया गया है। आज की डेट में आपका जो है फर्स्ट टू फिफ्थ का फाइनल आंसर की आने वाला है। और बाईस सितंबर नौ से दस और ग्यारह से बारह का फाइनल आंसर की होगा जारी। बाईस सितंबर को नौ से दस और ग्यारह का बारह, ग्यारह और बारह का जारी होगा। पहले ही बता चुके हैं, इस महीने के आखिरी सप्ताह में जारी होगा टी आर ई थ्री का रिजल्ट। तो आपका जो टी आर ई थ्री का रिजल्ट है, जैसा कि बताया भी गया है, जो ताती तत्व जाति का जो प्रमाण पत्र करेक्शन के लिए अपलोड करने के लिए जो टाइम दिया गया है वो तेईस सितंबर तक दिया गया है। तो तेईस सितंबर तक इनका लास्ट डेट है आ, अपलोड करने का, उसके बाद ही आपका रिजल्ट जारी होगा। पच्चीस के बाद कभी भी जारी हो सकता है। और ये सीरियल वाइज होगा, जैसा कि आपका आंसर की आया है पीआरटी का सिक्स टू एट का, नाइन टू टेंथ का, इलेवन टू ट्वेल्थ का, उसी तरह आपका रिजल्ट भी जारी किया जाएगा। रोस्टर क्लियरेंस को लेकर के दोस्तों जो नोटिस जारी हुई थी उसमें अगर हम देखें तो तीन दिन के अंदर जो है आ, मांगा गया था जो डेटा था, मगर अभी तक जो है प्राप्त नहीं हुआ है। इस वजह से सारी चीज़ें रिजल्ट में कहीं ना कहीं देरी होने की ये सारी वजहें हैं। साथ ही दोस्तों यहाँ पे जो देख सकते हैं आप, जो नोटिस जारी हुई है आपके प्रमाण पत्र को लेकर के, यहाँ पे टी आर ई वन और टी आर ई टू में जो सिलेक्टेड कैंडिडेट थे, यहाँ पे देख सकते हैं बिहार राज्य के बाहर के वैसे वर्ग नौ से दस एवं ग्यारह से बारहवीं के लिए नियुक्त विद्यालय अध्यापक जिन्हें एस टी टी पचास अंक से कम अंक प्राप्त है, उन्हें सेवा मुक्त किया जाना है।
जो आपने देखा होगा सीटेट वाला आ सीटेट वाला मैटर आपने देखा होगा, जिनके जो अदर स्टेट वाले कैंडिडेट हैं उनका बयासी से नब्बे के बीच इनका नंबर है, उसके लिए भी नोटिस आई थी। यहाँ पे देख भी सकते हैं, बिहार राज्य के बाहर के वैसे वर्ग एक से पाँच, छः से आठ के लिए नियुक्त विद्यालय अध्यापक जिन्हें सीटेट में नब्बे अंक से कम अंक प्राप्त हैं उन्हें सेवा मुक्त किया गया है। पत्र की छाया प्रति संलग्न है। तो अगर आपके सीटेट में इतने नंबर बन रहे हैं तो दोस्तों यहाँ पे आप सभी बाहर होने वाले हैं। साथ ही एस अगर आपका नाइन टू टेंथ है, इलेवन टू ट्वेल्थ है, तो अगर इससे कम नंबर है, कम नंबर है तो आप भी बाहर होने वाले हैं। यहाँ पे साफ तौर पे मेंशन किया गया है, सेवा मुक्त किया जाना है। तो आप लोग ये तो T R E one, T R E two के लिए दिया गया है, जैसा कि टी आर ई थ्री का अभी आपका वेरिफिकेशन तो हुआ नहीं है, बट दोस्तों यहाँ पे आप लोग अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपके कम नंबर हैं तो आप लोग यहाँ पे मैं तो यही कहूँगी आप पहले से ही पीछे हट जाइएगा, क्योंकि यहाँ पे आपको ज्वाइनिंग के बाद ये सारे काम बाद में फिर से बाहर कर दिया जाएगा। अब जो ज़रूरी प्रमाण पत्र हैं दोस्तों, अगर आप देखें तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए काफ़ी अभ्यर्थियों के कमेंट आ रहे थे कि मैम इसके लिए क्या चाहिए। तो अगर आपके नंबर जितने हैं आपको पता ही है, टी आर ई थ्री में जैसा कि अभी आपका जो फाइनल cut off कह लें या फिर आपका result कह लें, अभी तो जारी नहीं हुआ है, बट आपके नंबर से अंदाज़ा होगा कि कितना। अगर आप देखें दोस्तों पी आर टी है तो आपका यहाँ पर मान के चलिए कि सेवेंटी से अस्सी के बीच आपका cut off रहने वाला है पीआरटी में। और वहीं सिक्स टू एट की बात करें तो सब्जेक्ट वाइज यहाँ पे मैंने बताया है वीडियो के माध्यम से नाइन टू टेंथ और इलेवन टू ट्वेल्थ का। अगर आप उसके आसपास होंगे तो दोस्तों आप लोग पूरी उम्मीद लगा सकते हैं। और सबसे कम भीड़ जो है आपका इलेवन टू ट्वेल्थ में ही है। और अगर हम देखें उसके बाद तो पीआरटी में एक सीट पर चार लोग हैं, यहाँ पे एक सीट पर दो लोग हैं। सिक्स टू एट में जो है सबसे ज़्यादा भीड़ आपको दिखेगी। अब यहाँ पे काफ़ी अभ्यर्थियों के कमेंट आ रहे थे ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स को लेकर के, तो दोस्तों आप लोग रेडी रखें। अगर जैसा कि जो मैंने cut off बताया है उसके आसपास आप होंगे तो तो यहाँ पे सबसे पहले तो ये चीज़ें हैं, आप अपने सीटेट का जो है, अगर आपने सीटेट चाहे पेपर फर्स्ट चाहे पेपर सेकंड आपका होगा तो उसमें आप देख लीजिएगा आपका बयासी से नब्बे के बीच नंबर ना रहे। अगर आप इतने के बीच होंगे तो आप यहीं से बाहर होने वाले हैं। साथ ही दोस्तों आपके लैंग्वेज भी देख लीजिएगा, अगर लैंग्वेज में तीस में से आपके नौ बन रहे हैं, नौ नहीं बन रहे हैं यानी इससे कम है, आठ है, सात है, तो आप यहीं से भाग वन में ही बाहर हो जाएंगे। तो लैंग्वेज में पास करना ज़रूरी है। अगर आप यहाँ पे क्वालिफाई रहेंगे तभी आपका जो है एक सौ बीस में से फिर जो है आपका देखा जाएगा। अगर यहाँ पे नहीं है तो आप यहीं से बाहर होने वाले हैं। दूसरी बात दोस्तों यहाँ पे जो डॉक्यूमेंट को लेकर के हम बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आपका Aadhaar card, PAN card, driving licence इसमें से कोई होना चाहिए। खासतौर पे ये दोनों ज़रूरी होना चाहिए, पैन कार्ड और आधार आधार नंबर, ठीक है, ये दोनों आपका ज़रूरी है, तो ये आपके पास होना ही चाहिए। दूसरा सेकेंड पे आप देख सकते हैं, और आधार से दोस्तों जो मोबाइल नंबर लिंक होगा ना वही आपको लेकर के जाना है, क्योंकि उस पर ओटीपी आएगा और वो ओटीपी वहाँ पे बतानी होती है। तो आपका आधार नंबर जिस मोबाइल नंबर से लिंक होगा उस नंबर को आप ज़रूर लेकर के जाइएगा, वरना फिर आपको वहाँ से वापस कर दिया जाएगा।
तो आप अदर स्टेट से हैं या वहाँ के हैं तो आप उसको साथ में ले जाइएगा। दूसरा दोस्तों, आरक्षण संबंधित जो प्रमाण पत्र है, निवास प्रमाण पत्र, दिव्यांगता प्रमाण पत्र, भूतपूर्व सैनिक संबंधी प्रमाण पत्र, नियोजित शिक्षक संबंधी दस्तावेज, स्वतंत्रता सेनानी की पोता पोती नाती नतनी संबंधी प्रमाण पत्र ये आपके हैं। सी टेट आपका बी टेट पेपर फर्स्ट जो है उसका सर्टिफिकेट और मार्कशीट। वहीं Bihar S T T paper first का दस्तावेज और प्रमाण पत्र यहाँ पे देख सकते हैं, Bihar S T T paper two का। तो अगर आपने एस टी टी लगाया होगा या फिर सी टेट लगाया होगा तो आप उसका सर्टिफिकेट और मार्कशीट आपको ले जाना होगा। दस्ता दस्तावेज प्रमाण पत्र, जन्मतिथि प्रमाण पत्र, शैक्षणिक योग्यता एक से पाँच एवं दस्तावेज। तो अगर आपने एक से पाँच के अप्लाई किया है या फिर सिक्स टू एट या फिर नाइन टू टेंथ जिस बेस पर किया है दोस्तों, अगर आपने बीएड कर रखा है या डीएलएड कर रखा है तो आपको वो सभी जो है डिग्री आपके पास होनी चाहिए, सर्टिफिकेट होनी चाहिए। ग्रेजुएशन की अगर आपने ग्रेजुएशन के, जाहिर सी बात है ग्रेजुएशन के बेस पर तो है ये, बाकी हाई स्कूल इंटर से लेकर के ग्रेजुएशन आपने बीएड या फिर डीएलएड कर रखा हो, सी टेट या एस टी टी हो, सभी का जो है आपका सर्टिफिकेट और आ, सारी चीज़ें मार्कशीट वगैरह होनी चाहिए। साथ ही आधार कार्ड मैंने बता दिया है, पासपोर्ट साइज फ़ोटो आपका लगेगा, पासबुक लगेगा। यहाँ पे काफ़ी अभ्यर्थियों के कमेंट आ रहे थे दोस्तों कि आ, क्या जो है स्टेट बैंक का होना ज़रूरी है, जो एसबीआई का। काफ़ी अभ्यर्थियों के कमेंट आए इसको लेकर के कि मैम क्या जो है हमारा account State Bank of India में होना ज़रूरी है। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे ये चीज़ है कि अगर आपका अदर में भी होगा तब भी आप कर सकते हैं, उससे कोई इशू नहीं होगा। बट ये है कि सैलरी वगैरह को लेकर के आपको प्रॉब्लम होगी, वहाँ पे टाइम पर आपको नहीं आएगी, नहीं मिलेगा। अगर एसबीआई में रहेगा तो वो डायरेक्ट कनेक्ट है वहाँ से, और इससे जो है आपको टाइम टू टाइम सारी चीज़ें देखने को मिलेंगे। बट अदर अगर बैंक में है तो फिर आपके लिए प्रॉब्लम होगी, आपको बार बार वेट करना पड़ेगा, भाग दौड़ करनी पड़ेगी, टाइम से सारी चीज़ें नहीं होंगी, तो आपको एसबीआई में करना ही पड़ेगा। एसबीआई में करेंगे तो आपके लिए फ़ायदा होने वाला है। तो ये थी दोस्तों इसको लेकर के काफ़ी अभ्यर्थियों के कमेंट थे। और हाँ, जो डॉक्यूमेंट्स हैं आपके दोस्तों, वो जो इसका नोटिफिकेशन आया था tre 3.0 का, tre 3.0 का जब नोटिफिकेशन आया था तो इसकी नोटिफिकेशन की जो लास्ट डेट थी ना वो 25 फरवरी, उस पर डेट दिया गया है नोटिफिकेशन, यहाँ पे मैंने मेंशन नहीं किया है। वो उस डेट से पहले जो है अगर आपके सारे डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट हैं, आपके रिजल्ट आ चुके हैं, भले ही आपके सर्टिफिकेट बाद में आए होंगे उससे मतलब नहीं है, मगर आपका उससे पहले कंप्लीट यानी फरवरी से पहले का अगर सब कुछ कंप्लीट है, आपके रिजल्ट आ चुके हैं, चाहे वो सी टेट हो, बी टेट हो या फिर एस टी टी हो या फिर B A D L Ed, जिसका भी रिजल्ट हो वो उस डेट से पहले का यानी tre 3.0 की जो लास्ट डेट थी उससे पहले का होना ज़रूरी है। और जो बिहार के कैंडिडेट हैं, चाहे उनका निवास जो भी आरक्षण संबंधी प्रमाण पत्र है वो भी उस डेट के पहले का होना चाहिए, बाद का नहीं चलेगा, क्योंकि जब आपने फॉर्म अप्लाई किया है तो उसी बेस पर तो किया है, तो वो आपका होना चाहिए, उसके बाद का नहीं चलेगा, ठीक है। बाकी अगर आपकी डिग्री वगैरह सर्टिफिकेट वगैरह जो भी मार्कशीट बाद में मिल में भी मिलती है तो उससे कोई इशू नहीं होगा, बट जो है उससे पहले आपकी ये सारी चीज़ें कंप्लीट होनी चाहिए। ऐसा ना हो कि उसके बाद आपका रिजल्ट आया होगा तो आप जो है आप, उसके लिए एलिजिबल होंगे, अगर उसके बाद उस डेट के बाद आपका रिजल्ट आएगा तो आप वहाँ पे एलिजिबल नहीं होंगे। तो ये थी दोस्तों इससे रिलेटेड पूरी जानकारी जो कि मैंने आप सभी को दे दी है। बाकी दोस्तों आपके मन में कोई डाउट होगा तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.